दूसरी बात है कि जो प्रचुर मात्रा में होने वाली हरी चारा की अभी जो हो सकती है कि गर्मी के मौसम में कमी होती है तो इसका, इसकी भरपाई हम जो पेरेनियल ग्रासेज है, जैसे हाइब्रिड नेपियर है, टीएसएच ग्रास है, दीनानाथ ग्रास है, एलिफेंट ग्रास है, इन सब टाइप का जो भी हमारे पास पेरेंट पेरेनियल ग्रासेज है, इसका इस्तेमाल करके हम हरा चारा की पूर्ति कर सकते हैं। और ख़ास करके बिहार कृषि विश्वविद्यालय में इस मौसम में जो जहाँ या हर एक मौसम के लिए जहाँ ज़मीन की उपलब्धता नहीं है, वहाँ हाइड्रोपोनिक तरीके से चारा प्रबंधन पर भी हम ध्यान देकर और अपने पशुओं को सालों भर हरा चारा, खास करके गर्मी के मौसम में अगर आप हरा चारा, पानी और दाना की मात्रा प्रचुर मात्रा में देंगे तो पशुओं के शरीर पर इसका जो गर्मी का प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन फिर भी अगर गर्मी का लू लग भी जाता है तो आप तुरंत निकट के पशु चिकित्सालय में या चिकित्सक से उसकी चिकित्सा कराएं। प्रचुर मात्रा में जल पीने के लिए दें या फिर जो है सिरा के माध्यम से आईवी करके हम लोग फ्लूइड थेरेपी करते हैं। और कुछ आयुर्वेदिक दवाएं हैं जैसे रेस्टोबल है, स्ट्रेस चेक है, इस टाइप की दवा या इंटालाइट ओरल आता है या फिर इस तरह की जो भी नमक चीनी का घोल है, इस तरह का प्रयोग करके हम पशुओं के शरीर में पानी की मात्रा प्रचुर मात्रा में रखें, जिससे कि उनमें लू लगने की समस्या न हो, कम हो। और इसके साथ ही साथ कभी भी अगर आपके पशुओं में लू की समस्या है, तापक्रम 107.8 हो रहा है और वो कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो आप किसी योग्य चिकित्सक से उसकी चिकित्सा अवश्य कराएं, क्योंकि अगर ये तापक्रम बहुत देर, देर तक या बहुत अधिक समय तक बरकरार रहेगा तो इससे उसका एंडोक्राइन सिस्टम भी डैमेज हो सकता है और आपके पशुओं की मृत्यु भी हो सकती है।